खाली पेट कच्छा आउला खाने से कई फाइदे होते हैं। इससे आपका पाचनत अंत्र और हड़िया मजबूत बनाये रखने में मदद मिलती हैं। आउले में विटेमिन C, एंटियोक्सिडेंट, केलशियम, आयरम, पोटेशियम, फ्लायोनाइस और एंथोसाइनीन जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं। कच्छा आउला खाने से आपका इम्मुनेटी सिस्टम और पाचन तंत्र भी मजबूत होता है। खाली पेट में कच्छा आउला खाने से आपकी आखों की रोशनी और बालों में चमक आती है। इसके अलावा कॉब्स और दस से भी आराम मिलता है। इसका कई तरह से सेवन किया जा सकता है। इसके लिए आप आउले को राध भर भिगो कर और उबाल कर भी खा सकते हैं। इम्मुनेटी सिस्टम को बनाए मजबूत। खाली पेट आउला के सेवन से आपका इम्मुनेटी सिस्टम मजबूत हो सकता है। आवला में विटामिन C मोजुध होता है, साथी आवला प्राक्रूतिक लेक्जिट्यू का काम करता है और शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, सुबह खाली पेट कच्छा आवला खाने से या जूस पीने से काफी फायदा मिलता है, आवला में फंगल इंफेक्शन और पेक्ट्रिया से लडने की ताकत होती है, पाचन तंद्र को रखे दूरूस्त, आवला में प्रचूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो शरीर के पाचन तंद्र को ठीक कर पेट की समस्याव से छुटकारा दिलाता है, आवला का खाली पेट रोज़ाना सेवन करने से पाचन क्रिया में सुधार होता है, फाली पेट में इसके सेवन से कब्स और एसीटिटी से रहत मिलती है, हड़ियां बनाये मझजबूद, आवला में केल्सियम भरपूर मात्रा में होता है, आवला के सेवन से हड़ियां मझजबूद होती है, और जोडों को दर्द से भी जाहत मिलती है आवला में पोटेशियम की मात्रा भी होती है जो शरीर की मास पीश्यों के लिए बहुत फाइदेमन होता है तुच्छा और बालों के लिए फाइदेमन बालों को काला घना और चमकदार बनाने के लिए आवले का प्रयोक बहुत फाइदेमन हो सकता है खाली पेट में आवला खाने से आवले के पानी से बाल धोने से बाल चमकदार नजर आते हैं साथ ही आवले में मौझूद एंटियोक्सिडेंट के कारण आपकी त्वचा के दाग धब्बे भी ठीक हो जाते हैं और द्वचा खुबसुरत दिखाई देती हैं इसके अलावा आप चेहरे पर आवला का पेस्ट बना कर भी लगा सकते हैं डाइबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर आवला क्रोमियम का सबसे अच्छा स्त्रोथ है आवला शरीर में ब्लड शुगर लेवल को कम करता है और डाइबिटीज को नियंतित करने में मदद करता है इसके अलावा यह हाई ब्लड प्रेशर को भी कम करने में मदद करता है कच्छा आवला का उपयोग आवला को आप रात को भीगो कर रख दे रोज रात को एक कप में आवला भिगो दे और सुभर उठकर खाली पेट में आवला का पानी पी ले इसके अलावा आप आवले को पानी में उबाल कर खाली पेट में भी पी सकते हैं और उबले हुए आवले को खा सकते हैं आप चाहे तो आवला का मुरब्बा भी खा सकते हैं, लेकिन डायबटीज के मरिज बिना डॉक्टर की सलहा ले, मुरब्बा ना खाए। साथ ही आप खाली पेट आवले को काले नमक के साथ भी खा सकते हैं। खाली पेट आवला का चूर्न, गरम पानी और शहत का सेवन कर सकते हैं। तो ये थे खाली पेट आवला का सेवन करने के फायदे और आवला के उपयोग। अगर आप अच्छी quality के आवला juice, आवला चूर्ण, आवला मुरब्बा खरीदना चाहते हैं और आप confused है कि कौन सा खरीदे तो मैंने आपके लिए इस वीडियो के description में अलग-अलग तरह के बढ़े ही अच्छे quality के आवला juice, आवला चूर्ण और आवला मुरब्बा के link दे द क्योंकि आपके लिए इसे जोनी अन जानकारी और प्रोड़क्स दून कर लाने में जो के आपको स्वस्त रखे इसमें बहुत ही वेनत लगती है और आपका एक एक लाइक हमें बहुत ही खुशी देता है ऐसे ही research भरे वीडियो को देखने के लिए इस channel को जरू आपके इस channel पर अपलोड होने वाली जानकारी भरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बड़ी आसानी से मिल जाए तो के बाइन मिलते हैं अगले